हम शक्ति सरूपा मादुरगा की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं उस जगजननी कल्यानी की हम काथा गाते हैं धर्ती पर अम्बे क्यूं आई हम तुम्हें बताते हैं हम तुम्हें बताते हैं उस जगजननी कल्यानी की हम कथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं रे तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएका सत युग में एक दैत राज महशा सुर्था भारी जिसके डर से काप रही थी ये धर्ती सारी उसके बल और भैसे डोल उठा था इंद्रासन ऐसा लगता था के छिन गया इंद्र का सिंधासन देख के उसकी शक्ती देवता घबरा गए सारे जान बचा कर फिरते थे वो असरों के मारे सूर्य देव और पवन देव सभी देव तथे हारे स्वर्ग लोक को छोड़ कहां जाएं ये बेचारे दोड़े दोड़े वो ब्रह्मा के पास में जाते हैं उस जग जननी तल्यानी की हम गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएखा ए तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएखा प्रमदेव रक्षा की जो हम शरण तेरी आए प्रभू बता दो हमको अब हम और कहां जाएं दैत राज महिशाशुर की शक्ती बढ़ती जाएं छिनना जाए देव लोक यूमन है घबराएं इन असुरों से बचने का प्रभ कुछ तो करो पाएं पापी निशाचरों से प्रभ तुम हम को लियो बचाएं धर्ती के सब प्राणी को वो पापी रहा सताएं रिश्मुनियों और भक्त जनों के मन को रहा दुखाएं सारे देवता मिल कर अपना दुख सुनाते हैं उस जग गननी कल्याणी की हम काथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं मैं तेरे हजारों नाम तू बिखड बनाएकां मैं तेरे हजारों नाम तू बिखड बनाएकां ब्रह्मा बोले नारायन के पास में जाओ आख वही करेंगे रक्षा तुम्हारी मेटेंगे संता जाकर द्वारे देवता सारे करें हरी का जाओ उनके हाथों से ही मिटेगा इस धर्टी से पाओ भक्ती करके महशासुर ने मुझ से लिया वर्दान नस्चुष की शक्ती को करना इतना नहीं आसान वही बताएंगे कोई युक्ती करेंगे करुनादान बड़े चतुर बलवान है सबसे श्री विष्णु भगवान सारी बातें ब्रह्म देव उनको समझाते हैं उस जब गननी कल्यानी की हम काथा गाते हैं हम कखा सुनाते हैं मैं तेरे हजारो ना तू दिखर बनाएका मैं तेरे हजारो ना तू दिखर बनाएका प्रह्मा जी देवों को लेकर आये हरी के द्वार छिरसा गर के खड़े किनारे करते सभी पुका हे नारायन आजाओ संकट में है संसार शेश नागशया से फुट कर आये जग करता विश्नु जी ने बड़े ध्यान से उनकी सुनीवानी शिवशं करके पास चलन की मन में थी ठानी इसका निवारण करेंगे अब तो शिवशं कर भगवान देवों के महदेव हैं भोले उनकी शक्ती महान गम्मा विश्नु सब को लेकर कैलाश पे आते हैं उस जग गननी कल्यानी की हम काथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं एं तेरे हजारो ना तू तिजड बनाएता एं तेरे हजारो ना तू तिजड बनाएता शिवशंकर महदेव के आगे जोड़े खड़े सब हाथ ब्रह्म देव नारायन बोलो क्या है आखिर बाद रक्षा की जो देवन की शिवशंकर भोले ना असुरों का भै बढ़ता जाता है प्रभु दिन और राद ब्रह्मा विश्नु शिवशंकर तीनों ने किया विचार महिशा सुर जैसे दानव का कैसे हो संघार इन असुरों को हमने ही बलशाली दिये वर्दान हमरी ही शक्ती से ये सब इतने बने बलवान अपने ही वर्दानों को दे कर वो पच्चताते हैं उस जग जननी दल्याणी की हम काथा गाते हैं हम तका सुनाते हैं मैं तेरे हजारों ना तू तिकड़ बनाएकां मैं तेरे हजारों ना तू तिकड़ बनाएकां देवों की शक्ती से हुआ जग दंबा का अवतार सब देवों ने देदी ने अपने अपने हतियार चक्र और तिरशूल दिये हैं खडग और तलवार करने आई धरती पर मा असुरों का संगार अजब निराली शान है मा की और अजब सिंगार सर पर स्वर्ण मुक्ट सजा है गले में नौलक हार सूरज जैसा तेज है मुख पर शक्ती बड़ी अपार कस्त भुजी मा चलीर भक्तों सिंग पे हो असवा सारे देवता मिलके जै जैकार मनाते हैं उस जग जन्मी कल्याणी की हम गाठा गाते हैं हम कठा सुनाते हैं मैं तेरे हजारों नाम तू दिखड बनाएकां मैं तेरे हजारों नाम तू दिखड बनाएकां प्रम्मा जी ने दिया कमंडल शिव जीने तिरशू पगनि देव ने शकती दी सागर ने कमल का पूर विष्णू जी ने चक्र दिया और काल ने दी तलवार इंद्र देव ने बच्र दिया और छीर ने दे दिया हार विष्व कर्मा ने फरसा दिया वायून धनुश अरवार्वार सूर्य देव ने सब अंगों में देज किया परदार दिया वरुन ने शंक भेट में माता को उपहार सारे देवता करने लगे माता की जैजैका इस तरह से देवी को शक्ती अवतार बताते हैं उस जद दन्मी कल्यारी की हम काथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए तेरे हजारों ना मैं तेरे हजारों ना तू बिगड़ बनाएथां सेना नायक महिशासुर का चिक्षुर नामक बलवान देवी से युध करने खाया वो पापी नादां असलो माना मकमा तैत चामर और बिंदिपार माता जी को घेरे हुए थे वो सारे चंडार अंबिका देवी ने देखा जब उनको ततकार लगी फड़कने भुजा मात की रूप बना विक्रार सहस्त्र योजन सेना पर जब किया मातनेवार उन दुस्टों महबैत्यों का माता ने किया संगा किसी खुशी में देवता घंते नाद बजाते हैं उस जग कन्नी कन्यारी की हम काथा गाते हैं हम काथा सुनाते हैं ए तेरे हजारों नाम तू बिजड बनाएकां ए तेरे हजारों नाम तू बिजड बनाएकां असुरों के मरने से महिशासुर को क्रोध आया देवी गणों को मारने वो धर्भेसा रूप आया कभी खुरों से कभी थूत से उसने वार किया कोई पूच से कोई सींग पर धर कर मार दिया महादेवी के शेर पे जब महिशा सुर्था जपता माने बांद पाश में उसको धर्ती पर पटका वैसा रूप त्याग कर दानव असल रूप में आया शीश खडग से उसका माने काटना चाहा अब आगे क्या होता है ये तुम को बतलाते हैं उस जग जन्मी कन्यारी की हम काटा काते हैं हम काटा सुनाते हैं एकेर हजारो ना तू बिजड बनाएका एकेर हजारो ना तू बिजड बनाएका कभी भैसा कभी हाथी महिशा सुर बन जाता है अपनी महादेत शक्ती को वो दिखलाता है अपनी सुन्ड से मा के शेर को खीचना चाहता है सिंग राज हिर दैसे मा का ध्यान लगाता है क्रोध में भरके माने उसकी सुन्ड काट डाली बड़े वेग से आगे बढ़ रही माशे रावाली हाथी रूप से फिर वो दानव भैसा रूप में आया देवी वार करते ही अपनी बदल रहा था काया बेवी ने उससे कहा गरज को तुम्हे नाते हैं उस दग़ान्मी कल लगाडी की हम का खाते है हम कठा सुनाते हैं क्यों तेरे हजारों नाज तू बिग्ड बनाएदा क्रोध में मैया जी की सारी काया हो गईला अब तु मुझसे नहीं बचेगा महशा सुर्चंडार बोली मैया तेरे सर पर घोर रहा है काल ऐसा कहकर देवी माने अपने खोले बार सुर्ख हो गया मस्तक मा का क्रोध की भड की जौला जैसे हजारों सूर्य उगे फिर ऐसा हुआ उजाला सुनकर माता की बाते महशा सुर्गुर राया तू क्या बिगाड़ेगी मेरा कह करके मुस्काया सुनकर कर जन उस दैति की देव सभी घब राते हैं उस जद जन्नी कल्याणी की हम गाता गाते हैं कम कठा सुनाती हैं प्रेकीरे हजारों ना तू बिगड़े बनाए थां क्रोध में भरके मातारानी करने लगी मधुपान प्रेकीरे हजारों ना तू बिगड़े बनाए थां क्रोध में भरके मातारानी करने लगी मधुपान करजन करके आगे बढ़ता महादेत बलवान देवी शक्ती को ना जान सका पापी नादान मा की तरप लगा फैकने परवत वो शैतान अपने बाणों से करती मा परवत को भी चूल मेरे हाथों नहीं बचेगा थोड़ू तेरा गुरू मैया और महिशाशुर में लग होने वार पेवार चक्र सुदर्शन भाले बर्चे चले तीर कलवार सारे रक्षस मिलमा पर हतियार चलाते हैं उस जद जननी कल्याणी की हम काथा जाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रै तेरे हजारों नाम तू बिग्ड बनाएकां कट कट कर सर गिरे धरा पर बही रक्त की धाल दानव दल में होने लगा था अब तो हाहा कां हाथी गोड़े और पसुरों के गिरने लगे शरीर माता रानी बड़े वेग से चला रही थी थी जब तक मैं मधु पीती हूँ जब तक तू लेले सांस आज नहीं बच पाएगा तू तेरा करू विनाश आज लगा ले तेरे अंदर जितना भी है जो लेकर भाला चली अंबिके महिशा सुर की ओ आगे दानव पीछे देवता दोड़ते जाते हैं उस जग जननी कल्याणी की हम काथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं के तीरे हजारों ना तू बिख्ड बनाएका पेवी ने फिर महिशा सुर को पैर से दबा लियां शूलत फिर उस दानव के कंच पिवार कियां दूसर रूप में मुख से दानव आने लगा बाहर आधे रूप में धीवो मां पर करने लगा थावार देवी ने तलवार से उसका मस्तक काट दिया माने धर्ती पर से उसका भार उतार दिया सारे देवता और रिशियों ने जैजैकार किया खूलों की वर्षा से माता का सतकार किया उस महिश मर्दनी को वो सारे शीश जुकाते हैं उस जदनी कल्यानी की हम कथा काते हैं हम कथा सुनाते हैं मैं तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएका मैं तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएका मैं तेरे हजारों नाम तू बिगड़ बनाएका हम आदि सकती मवैशनों की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं हम आदि सकती मवैशनों की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का तेता युग में बढ़े गया दैत्यों का आत्या चार होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादा आई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हाथ जोड बोली कन्या है माता बतलाओ मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओ सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का तीनों माता बोली इक रा जारत ना सागर कन्या रूप में ले लो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जनम लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम बड़ा अदबुत कन्या जनमी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यग्य हमन भी करता राजा और कभी करे सिकार खेल खेल में राजा ने कई पस पच्छी दिये मार सोक में कई निर्दूस प्राणी मारे जाते है पावन कथा सुनाते है आवे शोरूप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यह बनते विगडे का सोक पिता का वैज नभी को चो रास नहीं आया क्यों करते वद निर्दूसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप पहलेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैश्नो धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैश्नो रूप में क्यों आई ये हम मतलाते है है पावन मा का घाम यह बनते विगडे का है पावन मा का घाम यह बनते विगडे का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझे को तप माता पिता को समझाया सुनकर बेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुमारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रहे घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भग जीपसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझे को दे तो आशिरवार परियोजन इस धर्ती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते है पावन कथा सुनाते है मा विश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने चाग दिया छोड़े संसार के काम घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही राम राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हरसा है क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बतलाओ बोली अरधांगिनी रूप में मुझे को अपनाओ इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते है पावन कथा सुनाते है आवेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोता फिर तुमको अरधांगी निरूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भगतों का उद्धार करो दुष्चों का नास करो वहां वैश्नो देवी नाम से तुम चानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकुटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्वरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विग्डे का है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का सिरी राम के आँग्यां का मा पालन है करती वैश्णो देवी रूप में माता सब के दुख हरती स्रंधा भावस जो भी आता है इनके दरबार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महा लक्ष्मी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्णो माता पे विस्वा नहीं तूटने देती माता बेटों की कुईया तभी तुदर सन करने भत लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्णो रूप में क्यों आई यह हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का कट्रा से कुछ ही दूरी परहन साली इक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधर ना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पहरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अतिनिर धन होकर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अर्दास लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावै शुरूप में क्यों आई ये आम मतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विग्डे कां है पावन मा का धां यह बनते विग्डे कां भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवा भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खया क्यों नहीं देती दर्सन मुझे को ये तो बतलाओ सच्चा दास तुम्हारा हूमा मुझे को अपनाओ बोला सीस्त जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाऊं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रस्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेस की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना नियोता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा अति निर्धन थे स्रीधर चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है जगजननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझको लगता है याज घर घर जाकर नी मंत्रड वो सबको दे आया भैरोनात कटेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कवडी नहीं है करसे भंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्ण रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचम भित भैरों बड़ा हुआ गोरकनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरकनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरक अपने सब चेलों संग आएंगे बने हचपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदेह हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावै शुरूप में क्यूँ आई ये हम दिलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगड़े कां हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ध्यान पर अपने तप पे भी था भैरो को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैट खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरो रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरो को समझाया लोट जवापिस भैरो वरना काल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरो ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरो नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे अण जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शोरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े कां है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े कां भैरो नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरो अभिमानी माता को आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया काहां गई वो कन्या भैरो होने लगा बेचैं जब तक भेद नहीं जानूंगा आये न मुझे को जैं त्रिकूट परबत की गुफा में वित्त मानी थी मान काहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का लांगुर वीर को फिर भैरों ने युद्ध के लिलाल कारा का हाथ पीछे हटने वाले दिया जबाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आगई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वो जाके दूर भैरों को अपनी गलती का फिर आभास हुआ कि ये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ कियां भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ कियां है भैरों ये तप तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे बिना धूरे मेरे बाद तेरे दर पे आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भत बैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरों मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैकारा माता का लगाते है पावन कथा सुनाते है पावन माता धां, यहां बनते बिगडे का सपने में आकर माने स्रीधर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रैसन हुए तब से अब तक स्रीधर वंस ही करता मा की पूजा वैश्नो धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और डीयस पाल तो सीस जुकाते है मावन कथा सुनाते है मावेश्न रूप में क्यों माई ये हम मतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते बिगडेगा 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 है